दोस्तों एक बार की बात है कि बहुत तेज चिलचिलाती गर्मी पढ़ रही थी. दोपहर का समय था. इस गर्मी भरी दोपहर में एक कौवा प्यास के मारे पानी की तलाश में भटक रहा था. बहुत से जग़ा धूनने के बाद भी कौवे को पानी नहीं मिला. पानी की प्यास करने के बाद भी कौवा अपनी चोंच पानी तक नहीं पहुचा पा रहा था। जब कौवे ने देखा कि वो पानी तक अपनी चोंच नहीं पहुचा पा रहा है तो कौवे ने इसके लिए एक तरकीब निकाली। रंग लाई और देखते ही देखते पानी घड़े के ओपरी सिरे तक पहुच गया जिसके बाद प्यासे कौवे ने पानी पी कर अपनी प्यास बुझाए। कौवे की कहानी हमें ये सीख देती है कि कि किसी भी परिस्थिती में अपना स्वभाव सकारात्मग रखें। यदि आ अपना स्वभाव सकारात्मग रखें।